जबर्पूर से बड़ी खवर आ रही है जहां जिला योजना समीती के निर्वाचन को संपन कराने के लिए कलेक्टर डॉक्टर इलया राजा टी ने पीठा सीन अधिकारियों की नियुक्ति की जहां नगर निगम सभागार में जिला योजना समीती के सदस्यों के निर्वाचन उस नियम के हिसाफ से हर पारशद साथी को साथ वोट डालने थे और जिनको ज़्यादा वोट मिलने थे उनका चैन होना थे पहले से हम लोगों को इस प्रक्रिया का पता था इस प्रक्रिया की तयारी थी और ये भी पता था कि साथ उनके पैतालिस पारशद हैं और हमारे सब मिलाकर हमको जादा जादा 36 वोट मिल सकते महापौर का एक वोट मिलने के बाद उनके लोगों ने उनको वोट दिया हमारे लोगों ने हमारे लोगों को वोट दिया साथ उनके सदस से जीतना तैथा तो साथ उनके सदस से जीते हैं जो जिला योजना समीटी में जाएंगे यह चुनाव की एक पक्रिया है हर बार यह चुनाव होते हैं और वैसी चुनाव आजिये हुए चनाव करत क्या लगता थी जो जहने सहर विकास इसमें गती मिलेगी और देखिए तो जिला योजना समीती के सदस्ट से बने नगरमेगम से उसका सीधे तोर पर कोई लेना देना नहीं है वो तो जिला सरकार जब बैठके होगी प्रभारी मंत्री रहेंगे वो क्या निर्ने कर आज जिला योजना समीती के नगर नगरम के सदस्यों में के चुझरवाचन थे नगर नगरम में मैं पीठा सुझादिकारी था इसमें 14 अभिहर्थी थे जिन में कुल 79 वोट पड़े हैं इसमें एक मत अभिदी मान हुआ है 78 मत दे थे वो मान हुआ है इस तरह से कुल 546 मत पड़े हैं और जिनका जो अभिहर्थी थे उनके मत्रिस प्रिकार है स्री जीतियन काटारे को 45, स्री मती अर्चनासी सौधिया को 44, स्री मती निसा संजाराखार को 44, स्री महेश सिंग राजपूत को 44, स्री मती लौलीन आनन को 44, स्री सरस्य वास्ताव को 43, मुहमद कलीम खा को 36, स्री एक्तर अंसारी को 34, स्री मती अधित यतुल बाचपी को 34, स्र सब्सक्राइब के साथ सदस्यों का चैन नगर निगम के साथ सदस्यों का चैन हुआ जिसमें भारती अंता पार्टी के सातों पार्षद विजाई हुए और बहुमत के आधार पर निश्चित रूप से जिला योजनाच समीती के सदस्यों के रूप में नगर निगम के विकास जबलपुर के विकास की आवाज को जिला देख्ष कारेला में के रूप में यहां से निर्वाचित होकर यहां की आवाज जबलपुर की विकास की आवाज बलंदे करें